नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर मीलम शर्मा, इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि सिफाकाइंड टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, सिफाकाइंड टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और सिफाकाइंड टैबलेट की वजह से क्या साइड सिफाकाइंड टैबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है, सिफाकाइंड टैबलेट सेफलोस्पोरिन ड्रग प्लास की एक इंतिबायोतिक दवा है, सिफाकाइंड टैबलेट का उप्योग शरीर में बैक्टीरियल इंफेक्शन होने पर किया जाता है, जैसे तवचा प जोडो या हड्डियों में इन्फेक्शन होने पर और कान नाक या गले में इन्फेक्शन होने पर आपका डॉक्टर सिफाकाइंड टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। शरीर में इन्फेक्शन होने पर आपको बुखार हो सकता है। इसलिए बुखार होने पर भी आपका डॉक्टर सिफाकाइंड टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। फेफरो में इन्फेक्शन होने पर खांसी हो सकती है। इसलिए खांसी को ठीक करने के लिए भी आपका डॉक्टर सिफाकाइंड टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडिशन्स हैं जिनमें आपका डॉक्टर सिफाकाइंड टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। सिफाकाइंड एक ब्रैंड नेम है। सिफाकाइंड टैबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजीशन से फिरोक्सिम होता है। सिफाकाइंड टैबलेट 250MG वर 500MG की स्ट्रेंट में अवेलेबल है। दोस्तों खृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिसकस करेंगे कि सिफाकाइंड टैबलेट को कैसे लेना रेकमेंड होता है। सिफाकाइंड टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर सिफाकाइंड 500 mg कैपसूल को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं। लेकिन सिफाकाइंड टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको सिफाकाइंड टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। और डॉक्टर की सलाह के बिना सिफाकाइंड टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। आपको सिफाकाइंड टैबलेट को उतने समय तक पूरा लेना चाहिए। जितने समय के लिए आपके डॉक्टर ने सिफाकाइंड टैबलेट को लेने की सलाह दी है। क्योंकि सिफाकाइंड टेबलेट को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका infection वापिस आ सकता है। अब हम discuss करेंगे कि सिफाकाइंड टेबलेट की वजह से क्या side effects हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में सिफाकाइंड टेबलेट की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ परसिंट व्यत्तियों में सिफाकाइंड टेबलेट की वजह से कुछ सामानने साइड एफेक्ट्स हो सकते हैं. जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, बधजमी, त्वचा पर रैशेस, पेट में दर्द और दस्त हो सकते हैं. अब हम डिसकस करेंगे कि सिफाकाइंड टेबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, और किन कंडिशन्स में सिफाकाइंड टेबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है. सिफाकाइन टैबलेट वाइरल इंफेक्शन होने पर जैसे जुखाम या फ्लू होने पर काम नहीं करती है इसलिए एंटिबायोतिक दवाओं को कभी लेना चाहिए जब जरुरत हो बार-बार या बिना जरुरत के Antibiotic दवाओं को लेने से Antibiotic Resistance हो सकता है और Antibiotic Resistance होने पर वो Antibiotic दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी और ऐसी स्थिती में infection को ठीक करने के लिए आपके डॉक्तर को दूसरी Antibiotic दवा देनी पर सकती है अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किड़नी की कोई समस्या है, तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए. क्योंकि लिवर और किड़नी की बीमारी से पीडित व्यक्तियों में सिफाकाइन्ट टैबलेट की डोज घटानी पर सकती है. अगर किसी व्यक्ति को सिफाकाइंड टैबलेट या इसके किसी भी इंग्रीडेंट से एलरजी हैं, तो ऐसे व्यक्तियों को सिफाकाइंड टैबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए। अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं सिफाकाइंट टैबलेट को ले सकती है या नहीं। वैसे सिफाकाइंट टैबलेट प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है। लेकिन प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्टर सिफाकाइंट टैबलेट को लेनी की सलाह तब ही देते हैं, जब सिफाकाइंट टैबलेट का देना बहुत ही ज़रूरी हो, इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को सिफ क्रिदिसी प्लिइ अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना जैनल को सब्सक्राइब कर देनार और अगर आपका सिफा काहिम्ड टैबलइट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं